सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to E N T Gurgaon dot com. मैं हूं doctor Manish Prakash, mayomhospital Gurgaon से। आज मैं आप लोगों से बातचीत करूंगा hearing loss के बारे में, उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं, क्या इसके types होते हैं, इसको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है और इसका कैसे treatment हो सकता है। तो hearing loss को समझने से पहले हम देखते हैं हमारा hearing सिस्टम कैसे काम करता है। जो हमारा hearing सिस्टम है बॉडी का, हमारे कान के अंदर होता है, जिसके तीन पार्ट्स होते हैं, जिसको हम लोग आउटर ईयर कहते हैं, मिडिल ईयर कहते हैं और इनर ईयर कहते हैं। जो आउटर ईयर है इसमें पिन्ना होता है, जिसका काम होता है साउंड को कलेक्शन करना, और ईयर कनाल होता है जो कान को, साउंड को कान के पर्दे तक भेजता है। कान के पर्दे तक के हिस्से को हम आउटर ईयर कहते हैं। कान के पर्दे में, कान के पर्दे के पीछे जो चावल के दानों के बराबर सुनाई की हड्डियां होती हैं और मिडिल ईयर म्यूकोजा होती है, इस सिस्टम को हम मिडिल ईयर कहते हैं। और जो हमारा इनर ईयर होता है वो हमारा hearing सिस्टम, जिसे कॉक्लिया कहते हैं और वेस्टिब्यूल कहते हैं, इनका बना हुआ होता है। कॉक्लिया से नस निकलती है जिसको हम लोग cochlear नर्व कहते हैं, और वेस्टिब्यूल और बैलेंसिंग सिस्टम से नर्व निकलती है जिसको हम लोग वेस्टिबुलर नर्व कहते हैं। जब साउंड आती है तो बाहर से वो वेव्स के फॉर्म में आती है और वेव्स के फॉर्म में ये पिन्ना के द्वारा कलेक्ट होती है और ये अंदर कनाल से हमारे पर्दे पे जाके टकराती है। जब पर्दे पे टकराती है तो जो वाइब्रेशंस पैदा होते हैं, ये इन छोटी-छोटी सुनाई की हड्डियां जिनको हम ऑसिकल्स कहते हैं, इनके ज़रिए ये हमारे इनर ईयर तक जाती हैं। जो इनर ईयर में जो फ्लूइड होता है इसमें वाइब्रेशंस होते हैं और इन वाइब्रेशंस के पैटर्न को हमारा कॉक्लिया पिकअप करता है और hearing नर्व के द्वारा ये ब्रेन में भेजे जाते हैं। जो हमारा ब्रेन में hearing सेंटर होता है इन अलग-अलग पैटर्न ऑफ वाइब्रेशंस को समझ पाता है और क्या बोला जा रहा है इस चीज़ को वो हमारे ब्रेन को समझ पाता है। जब भी हम देखते हैं कि किसी patient को hearing loss होता है, उसको हम देखते हैं या तो उसके कंडक्शन में, माने के साउंड को यहाँ से जो, अ, शुरू होगी अंदर तक पहुँचने तक इस सिस्टम में प्रॉब्लम हो सकती है। इस तरह को हम कंडक्टिव hearing loss का नाम देते हैं। अगर साउंड अंदर तक पहुँच रही है लेकिन फिर भी नस उसे अच्छे से नहीं पकड़ पा रही है, क्योंकि यहाँ पे नर्व वीक हो गई है या जो हमारे कॉक्लिया के अंदर जो हेयर सेल्स होते हैं जो इस वाइब्रेशन को आगे नस में भेजते हैं वो डैमेज हो गए हैं, तो इस प्रोसेस को हम सेंसोरोन्यूरल hearing loss कहते हैं।
इस वजह से patient को सुनने में कमी हो सकती है। कई पेशेंट्स में सिर्फ कान के रास्ते में ब्लॉकेज होने की वजह से, जैसे कि मैल की वजह से ब्लॉकेज हो जाए या पर्दे में छेद हो जाए या पर्दे के पीछे जो सुनाई की हड्डियां हैं ये डैमेज हो जाएं या किसी कारणवश ये फिक्स हो जाएं, जैसे कि इन पे कैल्शियम जमने की वजह से या क्रिस्टल जमने की वजह से, इस प्रोसेस की वजह से patient की सुनाई कम हो सकती है और इसको हम कंडक्टिव hearing loss कहते हैं। अक्सर इस तरह की कंडीशंस में ऑपरेशन करके कान की माइक्रो सर्जरी या एंडोस्कोपिक सर्जरी के द्वारा ये सारे तरह की परेशानियों को ठीक किया जा सकता है और patient की सुनाई को अच्छा किया जा सकता है। अगर हमारे कॉक्लिया के हेयर सेल्स में या नर्व में वीकनेस हो जाए तो इसको सेंसोरीन्यूरल hearing loss कहते हैं और इस तरह की सिचुएशन में आमतौर पे करे जाने वाले ऑपरेशंस इसको ठीक नहीं कर सकते हैं और इस तरह की सिचुएशन में हमारे पास जो treatment ऑप्शंस होते हैं वो होते हैं hearing aids या फिर cochlearimplant. आइए तो जानते हैं hearingaids क्या होती हैं, किस तरीके की होती हैं और वो हमारी सुनाई की प्रॉब्लम को किस तरह से हल कर सकती हैं। hearingaids एक तरह की एम्पलीफिकेशन डिवाइस की तरह होती हैं और ये हमारे साउंड में को कलेक्ट करती हैं, उसको एम्पलीफाई करती हैं और हमारे कान के ईयर कनाल में भेजती हैं, जिससे कि ये हमारे पर्दे पे साउंड ज़्यादा अच्छे से जा सके और वाइब्रेशन हमारे अंदर पे ज़्यादा अच्छे से पहुंच सके। ये एक मेजरली एम्पलीफिकेशन डिवाइस की तरह काम करती हैं, जो साउंड को लेती हैं, तेज करती हैं और उनके जो एयर वाइब्रेशंस होते हैं उनको हमारे ईयर कनाल में भेज देती हैं। जो हमारे कान का पर्दा है और पीछे की जो हड्डियां हैं उसको साउंड को सेंस करती हैं और अगर सुनाई में वीकनेस हो हमारे सेंसोरी न्यूरल सिस्टम में तो भी ये hearingaids इसको कवर अप कर लेती हैं और patient को इतना सुन जाता है कि उसको hearing पे कोई प्रॉब्लम नहीं महसूस होती है। जो hearing loss होता है इसके कई types होते हैं, जैसे कि mild hearing loss, moderate hearing loss, moderately severe hearing loss और severe to profound hearing loss. जो माइल्ड टू मॉडरेट और मॉडरेटली सीवियर hearing loss है उसमें ये hearingaids बहुत अच्छे तरीके से काम कर पाते हैं और हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही moderately severe to profound hearing loss की कैटेगरी हो जाती है तब ये hearingaids भी असमर्थ रहते हैं, क्योंकि ये साउंड को इतना एम्पलीफाई नहीं कर पाते और साउंड फटने लगती है। जो अंदर साउंड पहुंचती है patient उसको क्लियरली नहीं सुन पाता है, उसकी साउंड की क्लैरिटी कम होने लगती है, जिसके वजह से patient को इरिटेशन होने लगता है। अक्सर ऐसे patient सुनाई की मशीन इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं और उन मशीनों को वो ख़रीदने के बाद भी रख देते हैं डब्बे में बंद करके, क्योंकि उनसे इनकी प्रॉब्लम कम होने के बजाय बढ़ने लगती है।
जो चीज़ वो सुनना चाहते हैं वो नहीं सुन पाते हैं। आसपास का शोर शराबा, मोटर गाड़ी का हॉर्न, किसी चीज़ की नॉइज़, वो उनको ज़्यादा कान में परेशान करने लगती है। इस तरह की सिचुएशन में हमारे पास लेटेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है जिसको हम लोग cochlear implants कहते हैं। आइए तो जानते हैं अलग-अलग तरह के hearingaids किस तरीके के होते हैं और वो किस तरीके से हमारी hearing loss में मदद कर सकते हैं। जो hearingaids हैं वो अलग-अलग डिज़ाइन में आते हैं, जैसे कि ये बिहाइंड द ईयर पैटर्न है जो हम कान के पीछे से इसको पहन सकते हैं, जो हमारे कान के पीछे इस तरीके से हम इसको लगा सकते हैं और ये हमारे कान में जाके बैठ जाता है और अंदर वाइब्रेशंस हमारे कान में भेज सकता है। इसके साथ-साथ छोटा मॉडल भी आता है अवेलेबल, इसको हम लोग कहते हैं आर आई सी मॉडल, क्योंकि ये ओपन फिट मॉडल होता है, माने कि इसका जो माइक्रोफोन होता है वो बहुत ही छोटा होता है और कान को पूरी तरीके से बंद नहीं करता है। ये भी हम कान में पहन सकते हैं और इजीली ये हमारे कान में अंदर की तरफ जा सकता है। इसके साथ-साथ हमारे और छोटे डिवाइसेस होते हैं जिसको हम लोग कहते हैं इन द कैनाल डिवाइस, जो कि हमारे कान में एक छोटे ब्लूटूथ डिवाइस की तरह लगा के हम रख सकते हैं, जो बैठ सकता है हमारे कान में। और एक बहुत ही छोटा इनविजिबल hearing एड आता है जिसको हम लोग कहते हैं सी आई सी डिवाइस, जिसका मतलब होता है completely in the canal device. इसके लिए इसमें एक छोटा सा तार दिया गया होता है जिसके ज़रिए इसको हम पकड़ के अंदर डाल सकते हैं और या फिर बाहर निकाल सकते हैं। पहनने के बाद ये इतना छोटा हो जाता है कि लोगों को नहीं दिखाई देता बाहर से, इसलिए इसको इनविजिबल hearing aids भी कहा जाता है।